तो चलो दोस्तों आज हम चलते हैं आस्तिनापुर और वहां भारतिय किसान यूनियन की रेली है तो टिकेट साब भी आ रहे हैं और काफी कुछ होगा काफी नेता आएंगे तो आज आपको लेके चलता है और वहां से दिखाता हूं फिर तो मैं भी हूँ और परदान जी जैसे देख रहे हैं आप गाड़ी चला रहे हैं और पीछे हमारे ठेकेदार साब बैठे हुआ है सारे जाएंगे अस्तनापुर तो यहां से तक्रीबन पच्छिस तीस मिनित पर आस्ता होगा वहां कर तो पच्छिस तीस मिनित लगेंगे उसके बाद बाकी की रिकोर्डिंग वहां से दिखाता हूं मैं आपको तो चलिए दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं सामने स्टेज है और हम लोग पहुंच चुके हैं तो चलो मैं आपको प्रोग्राम से डिरेक्ट ले दिखाता हूं कि वहाँ पर क्या क्या चल रहा है और आप देख सकते हैं कि सारे लोग आचुके हैं कट्टे होके और सब अपनी टॉपियों में और कुड़ता पजामा बहन के जादे तर लोग दिखेंगे और बाकी कि मैं आपको पूरा एक व्यू देता हूं जैसे कि आप लोग जानते हैं यह हमारे जो किसान हैं किसानों के सबसे बड़े नेता हैं और आज के टाई में आज आज इनका आया हूए है तो तो मैं आपको बताता रहूंगा तो हम देखते रहते हैं और भीड़ आप देख सकते हैं कि शोके से मिटिंग है बहुत बड़ी नहीं है अपने जिक्रेवील की सारे भाई अपना लोकल प्रोग्राम में लगे हैं और रागनी जो यहां के फेमस है आवाज मेरी आनी पाएगी लेकिन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ तो आप मज़ा लेजे रागनी का तो आपको दिखाना चाहता हूँ तो आपको दिखाना चाहता हूँ तो आपको दिखाना चाहता हूँ तो यहां पूल जाते हैं कि हमारा वसिया कौन है कि याद रखे हैं किसकी लंबी लंबी गाड़ी है को जादा करें को अच्छा नीठा बाट रहा है यहां तक कि को अच्छी तारू पिला रहा है आपने हिस्की बात करते हैं जो जबी का यह बात का नहीं है ऐसा ही हमने देखा था हमारे चोजी साब इलेक्शन के लिए खड़े हुए तो यह दिखाई नहीं दिया किसान थे इवल बत सब के बात करते हैं और इसकली के बात करते हैं क्या लिए दिया करते हैं मुझे फड़नगर से बहुत ही जुजहरू क्यानती कारी विचार धारा के धनी बड़े भाई उनपाल सिंग जी हमारे किसानी उनियन के शिर्मोर बहुत ही सम्मानित शद्धे विजेपाल गोपला जी बहुत ही आदर्णिये मंच्पर उपस्तित मंगिराम त्यागी जी और मेरे युवा हिर्द्य समराट वकील भाई मेगाज सिंग जी मंच्पर उपस्तित शब्सों में बात करूँगा तो बहुत समय भीत जाएगा मंच्पर उपस्तित सम्मानित महनुभाव मेरे संगीत मंडल के समस्त कलाकार बहदर मजदर किसानों नौजवान साथियों वास्तों में मेरा बच्पना बारे साल की आईयू से भारती एक किसान यूनियन के मंच्पर मेरा उदे हुआ टिकेश साहब बहुत प्यार करते थी आज वो जन सहनाब जब मैं देखता हूँ तो रोंगते खड़े होते हैं एक भजन मुझे आपकी बेच में सुनाना है और जरा शब्दों को सुने और तहे को सुने हिर्दे को सुने को शब्द तैयार किये हैं हिंदोस्तान की ताकत महत्मा मेहंदर सिंग के चरणों में ये शब्द समर्पित कर रहा हूँ वो आज हमारे बीच में नहीं है लेकिन उनका व्यक्तितु उनके जीवन का प्रकाश वो जब तक इस रश्टी में चांद सुरज रहेगा तब तक चोधरी साहब का नाम रहेगा इतिहास रागनिया भजन बहुत किसान यूनियन के लिखे हैं समय बहुत बीच जाएगा केवल ये भजन चोधरी साहब की इस मर्ती में रखना चाहता हूँ लेकिन इस से पहले बड़े भाइदा के इस ठीकैस से मैं एक निवेदन करना चाहता हूँ कुम सुनेगा किसान के दर्द को और किसान की हालत